हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.5 का Question number 10। तो Question number 10 क्या कहता है, determine if 25,110 is divisible by 45। और यहाँ पे हमें हिंट दे रखा है 5 and 9 are co prime numbers, test the divisibility of the number by 5 and 9। अब यहाँ पे देखो ये जो नंबर दे रखा है हमें क्या चेक करना है कि ये 45 से डिविजिबल होगा या नहीं होगा। तो हमें इसको किस तरह से चेक करना है, हम ये चेक करेंगे कि ये नंबर हमारा 5 से डिविजिबल है और 9 से डिविजिबल है। अगर ये दोनों से डिविजिबल होगा तो ये 45 से भी डिविजिबल होगा, क्योंकि 5 इंटू नाइन क्या होता है हमारा 45 होता है, और 5 और 9 हमारे क्या हैं, को प्राइम नंबर्स हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ हम याद रखेंगे कि अगर दो नंबर को प्राइम हैं और कोई नंबर अगर उन दोनों नंबर से डिविजिबल हो रहा है तो वो नंबर उनके प्रोडक्ट से भी डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो अब देखो यहाँ पे ये क्या नंबर हमें दे रखा है, 25110। अब यहाँ पे देखो लास्ट में हमारा क्या दे रखा है, 0 दे रखा है, और अगर लास्ट में हमारा 0 हो या फिर 5 हो तो ऐसे नंबर हमारे जो हैं वो किससे डिविजिबल हो जाते हैं, 5 से डिविजिबल हो जाते हैं। इसके अगर हम डिजिट्स का सम करें तो क्या आएगा, टू प्लस फाइव सेवन हो जाएगा, सेवन प्लस वन एट हो जाएगा, एट प्लस वन नाइन हो जाएगा। डिजिट्स का सम जो है वो 9 आया और 9 जो है वो 9 से डिविजिबल होता है, तो इसका मतलब ये नंबर भी हमारा 9 से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे हम टिक कर देंगे। अब ये 5 से भी डिविजिबल है, 9 से भी डिविजिबल है, तो ये इम्प्लाई करेगा 25,110 is divisible by 45। तो ये हमारा 45 से भी डिविजिबल होगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।